Hello and welcome back to our channel Courseology Hub. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार के अंदर सात हज़ार से ज़्यादा specialeducation teacher की वैकेंसी की नोटिफिकेशन आने वाली है। उसको लेकर के बिहार सरकार ने जो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आ, मीटिंग हुई थी, उसके अंदर लगभग तीन अरब रुपए से ज़्यादा जो है specialeducation यानी कि समाज कल्याण विभाग को अलॉट कर दिया है, ताकि वो specialeducation टीचरों की अपॉइंटमेंट, उनकी नियुक्ति और उनके सारे काम जो भी हैं वो हो सकें। तो उसको लेकर के एक नोटिफिकेशन है और बहुत जल्द बिहार में specialeducation में टीजीटी पीजीटी लेवल पे आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो ज़्यादा देर न करते हुए चलिए उस नोटिफिकेशन को देखते हैं, समझते हैं, उनकी सारी बारीकियों को समझते हैं। तो जिन साथियों ने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे, क्योंकि हम लोग specialeducation की फील्ड में, टीचिंग के फील्ड में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के फील्ड में जो भी नई नई अपडेट होती हैं, नोटिफिकेशंस होती हैं और कंटेंटफुल जो वीडियोस होते हैं वो हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। चलिए मिलते हैं वीडियो के पीडीएफ पार्ट में, जिसमें हम सारी चीज़ों को ध्यान से समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं हम लोग कुछ बिहार से संबंधित वैकेंसीज़ की, और आपको मैं बताना चाहूँगा कि इस वैकेंसीज़ के अंदर जो कि मुख्यमंत्री के साथ कैबिनेट की अध्यक्षता हुई थी पटना के अंदर, उसके अंदर मुख्यमंत्री द्वारा जो है कुछ वैकेंसीज़ के लिए परमिशन दी गई है। उन परमिशंस की हम सारे वैकेंसी की परमिशन की बात नहीं करेंगे, लेकिन इस आ, जो परमिशन की वैकेंसी की लिस्ट है इसके अंदर एक हमारी जो वैकेंसी है specialeducation teacher की वैकेंसी, उस वैकेंसी के बारे में हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे सारी डिटेल और क्या है प्रोग्रेस बिहार के अंदर specialeducation teacher की वैकेंसी के बारे में। तो ये सारी चीज़ें जानते हैं इस नोटिफिकेशन के अंदर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है, परिचालन के माध्यम से प्राप्त सहमति से संबंधित प्रशासी पद वर्ग समिति की कार्रवाई। ये जो आ, समिति होती है, जो इसकी बैठक होती है, इसकी जो अध्यक्षता होती है वो माननीय मुख्यमंत्री बिहार सरकार करते हैं। और उसके अंदर आप देख सकते हैं कि कौन-कौन व्यक्ति जो होते हैं, जैसे लिखा है आमिर सुबहानी मुख्य सचिव, श्री विवेक कुमार सिंह विकास आयुक्त, डॉक्टर एस सिद्धार्थ अपर सचिव, बी राजेंद्र प्रसाद प्रधान सचिव, लोकेश कुमार सचिव, यानी कि जो बिहार सरकार के सबसे वरिष्ठ अधिकारी होते हैं उनकी अध्यक्षता में माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा ये कुछ निर्णय लिए गए हैं। चलिए जानते हैं इनमें कौन-कौन से निर्णय हैं। तो आप देख सकते हैं कि गृह विभाग के अंदर जो है सहायक निदेशक का पद है एक, इसकी स्वीकृति दी गई है। उसके बाद आगे चलते हैं, लिपिक यानी कि क्लर्क के लिए जो है तैंतीस पदों की अनुमति दी गई है। ठीक है, मद्य निषेध उत्पाद विभाग के अंदर।
स्वास्थ्य विभाग के अंदर जो है ये सारे पदों को अनुमति दी गई है, ठीक है। हमारा जो मेन मोटिव है इसके अंदर ये है कि हमारे जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसके अंदर हम उसकी बात करते हैं, ठीक है। लिखा हुआ है शिक्षा विभाग राज्य के प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों में समावेशी शिक्षा के तहत विशेष आवश्यकता वाले दिव्यांग छात्र छात्राओं को शैक्षणिक अनुसंधान प्रदान कराने के उद्देश्य से छात्र शिक्षक अनुपात पंद्रह अनुपात एक के दर से विभिन्न दिव्यांगता के प्रशिक्षित विशेष शिक्षक के प्राथमिक विद्यालयों में कुल पाँच हज़ार पाँच सौ चौंतीस पद एवं मध्य विद्यालयों में एक हज़ार सात सौ पैंतालीस पदों की स्वीकृति। देख सकते हैं यहाँ पर स्वीकृति लिखी हुई है, शब्द स्वीकृति लिखा हुआ है, तो यानी कि परमिशन जो है ग्रांटेड हो चुकी है। और जो यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि सात दो दो हज़ार तेईस को ये प्रदान कर दी गई है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अर्थात कुल सात हज़ार दो सौ नवासी पदों के सृजन की स्वीकृति के संबंध में, यानी कि ये मुख्यमंत्री के द्वारा परमिशन प्रदान कर दी गई है, ठीक है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत बड़ी न्यूज़ है उन लोगों के लिए जो बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों में रहते हैं और वो चाहते हैं कि specialeducation में उनका कैरियर बने और वो विशेष बच्चों को अपनी सेवाएं प्रदान कर सकें। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कक्षा एक से पाँच तक के लिए कितने विशेष शिक्षकों की आवश्यकता है और छः से आठ तक के लिए। तो सीपी के अंदर जो है प्राइमरी लेवल पे दो सौ पचासी और अपर प्राइमरी लेवल पर 83 पोस्ट। ब्लाइंडनेस के अंदर देख सकते हैं पाँच सौ अट्ठावन एंड दो सौ ग्यारह। हेयरिंग इम्पेयरमेंट के लिए 988 और 317 और लो विज़न के लिए 931 एंड 347 और स्पीच एंड लैंग्वेज के लिए 1370 340, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के लिए 544 201, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम के लिए 92 एंड 29 और लर्निंग स्पेसिफिक के लिए four hundred and seventy eight and one hundred and twenty और मल्टीपल डिसेबिलिटी के लिए two hundred and eighty eight and nineteen seven. तो दोस्तों आपको इसके अंदर एक कन्फ्यूज़न हो रही होगी, मैं आपको उसके बारे में भी क्लियर करूंगा। यानी कि देख सकते हैं आप तीन करोड़ चार लाख इकतालीस हज़ार सत्ताईस, कितना है, तीन अरब, तीन अरब चार करोड़ इकतालीस लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ इकतीस रुपये, यानी कि तीन अरब से ज़्यादा अमाउंट जो है इसके लिए सैंक्शन किया गया है, ठीक है। और आप जान सकते हैं कि आपके मन में ये कन्फ्यूज़न होगा कि सर यहाँ पर आपने देखा कि ब्लाइंडनेस के अंदर 558 और 211 सीटें हैं और प्लस में यहाँ लो विज़न भी लिखा हुआ है nine hundred and thirty one and three hundred and forty seven. तो इसको क्या ब्लाइंड जो वी आई है जिनकी B Ed special in visual impairment है, तो क्या लो विज़न के लिए अलग से कोई कोर्स होता है? तो आर सी आई के द्वारा ऐसा कोई लो विज़न के लिए अलग से स्पेसिफिक कोर्स नहीं कराया जाता है। जो व्यक्ति ने बीज B Ed special education in visually impairment में कर रखा है वो व्यक्ति जो होगा वो इसके लिए एलिजिबल होगा। प्लस में सीपी के लिए अलग से बीएड होता है, उसके अलावा हेयरिंग के लिए होता है, स्पीच के लिए भी होता है, उसके अलावा जैसे स्वालीनता या दिव्यांगता ऑटिज़म के लिए भी होता है, एसएलडी के लिए भी होता है और मल्टीपल डिसेबिलिटी के लिए भी होता है। तो यहाँ पर जिनकी भी BEd special in visual impairment है उनकी बल्ले बल्ले है, क्योंकि पाँच सौ अंठावन इधर और नौ सौ इकतीस इधर, यानी कि लगभग चौदह सौ से ऊपर की सीट, पंद्रह सौ से ऊपर की सीट जो है इनके लिए है। और प्लस में अपर प्राइमरी में भी इनके पास दो सौ ग्यारह और प्लस में तीन सौ सैंतालीस, लगभग पाँच सौ से ऊपर सीट जो है इधर है। सबसे ज़्यादा सीट जो है वो विजुअली इम्पेयरमेंट में आपको देखने को मिल सकती है। ये सारी परमिशन दी गई है फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा, फंड अलॉट कर दिया गया है, मुख्यमंत्री के द्वारा परमिशन दे दिया गया है, राज्यपाल के द्वारा स्वीकृति दे दी गई है। यानी कि ये जो वैकेंसी है specialeducation की बिहार गवर्नमेंट के अंदर, ये वैकेंसी जो है ये आपको पूरे तरह से देखने को मिल सकती है। आने वाले छः महीने के अंदर आपको नोटिफिकेशन मिल सकता है। और प्लस में मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि ये वैकेंसी किसी भी कॉन्ट्रैक्ट मोड में नहीं है, क्योंकि जो रजनीश कुमार पांडे वर्सेस भारत सरकार का केस हुआ था उसके अंदर साफ सुप्रीम कोर्ट की ये डायरेक्शंस है कि कोई भी वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट मोड, एसएसए कर्मचारी के तौर पे या फिर किसी भी प्रकार की टेम्परेरी अरेंजमेंट के साथ ना निकाल करके, बल्कि परमानेंट बेसिस पे, और जो भी राज्य सरकार का आ, स्केल होता है, जो भी राज्य सरकार के नियम होते हैं, कानून होते हैं और जो उनके बेसिक भत्ता और सारी नियम एवं शर्तें होती हैं, उसके हिसाब से ये वैकेंसीज उनको निकालनी पड़ेंगी और उनको देना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा भी इसके अंदर और भी डिपार्टमेंट के पद हैं, जैसे देख सकते हैं क्लरिकल, अलग-अलग डिपार्टमेंट के पद हैं। और ये आप देख सकते हैं लोकेश कुमार जो कि संसाधन विभाग, ठीक है, वित्त विभाग के सचिव हैं। याद रखिए, ये देख सकते हैं आप सिग्नेचर, जो फाइनेंस डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी हैं उनका परमिशन है। उसके अलावा प्रधान सचिव जो है यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन विभाग जो कि रूल रेगुलेशन को देखता है, उनकी परमिशन है। उसके अलावा मुख्य सचिव जो है फाइनेंस डिपार्टमेंट के, उनके सिग्नेचर हैं। प्लस में जो विकास आयुक्त है यानी कि डेवलपमेंट कमिश्नर हैं, उनके सिग्नेचर हैं। प्लस में मुख्य सचिव बिहार सरकार के जो हैं आमिर सुबहानी, उनके सिग्नेचर हैं। डेट लिखा हुआ है चौदह तीन दो हज़ार तेईस, ठीक है। और वित्त विभाग की परमिशन है, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा भी हुआ है कि वित्त विभाग ने अपना परमिशन दे रखा है। सुरेंद्र ठाकुर सरकार के अपर सचिव का भी यहाँ पर सिग्नेचर है, यानी कि हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक चीज़ है। और Courseology Hub आपको कोई भी ऐसी चीज़ दिखाता ही नहीं है जिस चीज़ के ऊपर इफ़ एंड बट कुछ लगा हो। अगर इफ़ एंड बट की कोई गुंजाइश होती है तो वो हम अपने नोटिफिकेशन में, अपने वीडियो में आपको बिल्कुल क्लियर और सही जानकारी देने की पूरी कोशिश करते हैं दोस्तों। तो ये बिहार के अंदर specialeducation TEACHER का अपना सपना देखने वाले बच्चों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। तो मैं सभी से यही कहूँगा कि अपनी तैयारी में लगे रहें, तैयारी को ना छोड़ें और अपनी तैयारी करते रहें। और ये वैकेंसी आपको बहुत जल्द बिहार में देखने को मिलेगी और आपका सुंदर सपना जो है वो पूरा होगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें, अपना ध्यान रखें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।